नमस्कार, मैं हूं इकबाल परवेज़, India News Desk में आपका स्वागत है। बिहार चुनाव का भले ही रिजल्ट आ चुका हो और NDA 125 सीट लेकर सरकार बनाने की कगार पर खड़ी हो चुकी हो, मगर अब भी ये मसला पूरी तरह से सॉल्व नहीं हुआ है और अब भी ये आसार हैं कि तेजस्वी यादव मुख्यमंत्री बन जाएं या फिर अब भी ये आसार हैं कि महागठबंधन की सरकार बिहार में आ जाए, क्योंकि ये पेंच अभी तक फंसा हुआ है। कई जगह ये सूत्रों से भी ये खबर आ रही है और ये खबर आपको बता दें कि जी न्यूज़ ने भी ये खबर छापी है जो अपनी वेबसाइट पे उसमें लिखा है कि बिहार में शुरू हुआ जोड़ तोड़ का खेल, मांझी और मुकेश सहनी को साधने में जुटी है कांग्रेस। आपको बता दें मांझी की पार्टी हैम पार्टी है जो भारतीय जनता पार्टी के साथ NDA के साथ गठबंधन में लड़ी है और दूसरी तरफ वीआईपी पार्टी है जो मुकेश सहनी की पार्टी है, ये भी NDA के साथ गठबंधन में लगी है, लड़ी है और इन सबको मिलाकर 125 सीटें NDA को के हिस्से में आई है और वो, वो सरकार बनाने की कगार पर खड़ी है। वहीं दूसरी तरफ आपको जो है सो जनसत्ता ने भी ये खबर छापी और ये लिखा है कि तेजस्वी ने अभी नहीं छोड़ी है सीएम पद की आस, इन दो दलों को ऑफर दिया है। यानी कि उन्होंने भी हैम को और वीआईपी पार्टी को ये ऑफर दिया है कि वो इनके साथ मिलकर सरकार बनाएं। अब आखिर ये नौबत आई क्यों, इस पर गौर करना बहुत ज़रूरी है। हर चुनाव के दौरान ही ये लग रहा था और जिस तरह से हवा बह रही थी महागठबंधन के पक्ष में और ऐसा एकदम महसूस हो रहा था कि ये सरकार जाने वाली है, यानी नीतीश कुमार की सरकार जा रही है, भारतीय जनता पार्टी की सरकार आ रही है और महा जा रही है और महागठबंधन यानी तेजस्वी यादव और कांग्रेस की जो का जो गठबंधन है उनकी सरकार आने वाली है, क्योंकि जनता का रुख उसी तरह का था और बहुत ही भयंकर हम जिसको कहते हैं कि जनता में बदलाव लाने की इच्छा थी, क्योंकि इस बार जनता ने धर्म से अलग होकर विकास के नाम पर और रोज़गार के नाम पर वोट करने के लिए गई थी जनता, क्योंकि और इस बार ये जनता नरेंद्र मोदी के झांसे में नहीं आते हुए दिख रही थी। मगर जिस दिन मतगणना हुई, जिस दिन काउंटिंग शुरू हुई, उस दिन भी पहले एक से डेढ़ घंटे में महागठबंधन आगे चल रही थी, लेकिन अचानक से महागठबंधन पीछे हुई और ये कहा जा रहा है, बार-बार कहा जा रहा है कि जैसे तैसे करके एन NDA ने अपनी जीत को मुकम्मल की है, जैसे तैसे करके उन्होंने इन सीटों को हासिल किया है। और तेजस्वी यादव ने भी अपनी चुप्पी तोड़ते हुए ये निशाना साधते हुए ये कहा है कि जीत उन्हीं की हुई है, लेकिन NDA ने जैसे तैसे करके अपनी को सीट को हासिल किया और कई सीटों पर जानबूझकर इनको हराया गया है। यानी ये जो चुनाव आयोग है उन पर तेजस्वी यादव ने ठीकरा फोड़ा है और ये कहा है कि चुनाव आयोग ने, यानी तेजस्वी का ये कहना है साफ-साफ कि जनता ने तेजस्वी यादव यानी महागठबंधन को जिताया और चुनाव आयोग ने NDA को NDA को जिताया। यही वजह है कि अभी भी जो दाव पेच चल रहे हैं, खुलकर ये बात सामने नहीं आई है कि मुख्यमंत्री कौन बनेगा। हालांकि भारतीय जनता पार्टी ने शुरुआत से ही ये कहा था कि चाहे जिसकी भी सीटें ज़्यादा आएँ, जिसकी भी सीटें कम आए, लेकिन मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ही होंगे। लेकिन नीतीश कुमार की सीटें इतनी कम आई है, यानी करीब तैंतालीस सीटें आई हैं कि वो अब खुलकर कह भी नहीं सकते और वो भी ये कह रहे हैं कि अब जो NDA है ये फैसला लेगा कि कौन होगा मुख्यमंत्री। जनसत्ता ने यह खबर छापी है कि आरजेडी ने मुकेश सहनी को दिया डिप्टी सीएम का ऑफर, पुराने साथी मांझी से भी साधा संपर्क, तेजस्वी ने अभी नहीं छोड़ी है सीएम बनने की आस। बिहार विधानसभा सभा चुनाव परिणामों में भले ही महागठबंधन बहुमत के पास आकर रुक गया, लेकिन तेजस्वी यादव ने अभी मुख्यमंत्री बनने की आस नहीं छोड़ी है। राजद नेता इसके लिए NDA के दो छोटे घटक दलों से संपर्क में है। जी हाँ, मतलब साफ यहाँ पे ये जो खबर आई है वो साफ ये है कि ये अभी भी संपर्क में है और उन्हें किसी तरह से अपने साथ जोड़ने में यहाँ तक कि डिप्टी सीएम पद तक का पद का भी ऑफर दे चुके हैं तेजस्वी यादव। कुल मिलाकर पेच अभी भी फंसा हुआ है और फंसने की कई वजूहातें हैं। सबसे बड़ी वजह यह है कि नीतीश कुमार की कम सीटों का आना। अब अगर भारतीय जनता पार्टी जो खुद सत्ता की भूखी है, जिसे हर हाल में सत्ता चाहिए, वो किसी भी कीमत पर कुर्सी चाहिए, वो नीतीश कुमार को मुख्यमंत्री पद पर क्यों बिठाए? चलो अगर बिठा भी देती है तो फिर जो जेडीयू है यानी नीतीश कुमार की जो पार्टी है, वो उनके जो नेता हैं उनको कौन सा पोर्टफोलियो मिलेगा, क्या उन्हें मिनिस्टर बनाया जाएगा? ये एक बड़ा सवाल है और ऐसी उम्मीद बिल्कुल भी नहीं है कि भारतीय जनता पार्टी अगर मजबूरी में नीतीश कुमार को अपना किया हुआ वादा पूरा कर भी दे तो फिर जनता दल यूनाइटेड के जो एम एल एज़ हैं उनको कोई अच्छा पोर्टफोलियो नहीं मिलेगा। और ये खबर है कि इस वजह से अंदर में ही जो जेडीयू के जो एम एल एज़ हैं उनके अंदर में ही उथल-पुथल चालू है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी चाहे वो होम मिनिस्ट्री हो, चाहे वो फिनेंस मिनिस्ट्री हो, चाहे वो पीडब्ल्यू मिनिस्ट्री हो, वो सब मिनिस्ट्रीज़ अपने एम एल एज़ को यानी भारतीय जनता पार्टी अपने एम एल एज़ को देगी। इस वजह से जनता दल यूनाइटेड के जो, के जो एम एल एज़ हैं उनके अंदर खलबली सी मची हुई है। और ये भी पॉसिबिलिटीज़ है, ये ध्यान में रखिए कि ये भी पॉसिबिलिटीज़ हैं कि उनमें से भी कुछ नेता टूटकर राजद के साथ यानी महागठबंधन के साथ आ सकते हैं। वहीं दूसरी तरफ सूत्र ये भी बताते हैं कि वीआईपी जो पार्टी है, मुकेश सहनी की भी जो पार्टी है, उन्हें भी बड़ा-बड़ा पोर्टफोलियो चाहिए। खबर ये भी है कि हैम पार्टी यानी जीतन राम मांझी की जो पार्टी है उन्हें भी अहम पोर्टफोलियोज चाहिए। अब भारतीय जनता पार्टी इन छोटी-छोटी पार्टीज़ को बड़ा पोर्टफोलियो कैसे देगी, ये एक बहुत ही बड़ा सवाल है। और चूँकि इनकी डिमांड इतनी बढ़ गई है तो शायद ही भारतीय जनता पार्टी इन दोनों पार्टीज़ की डिमांड को, यहाँ तक कि जनता दल यूनाइटेड यानी नीतीश कुमार की पार्टीज़ की भी डिमांड को पूरी करे। तो इसलिए ख़तरा पूरी तरह से बना हुआ है कि हैम पार्टी के चार MLA और उसके अलावा वीआईपी जो पार्टी है उसके चार MLA राजद के साथ यानी महागठबंधन के साथ यानी तेजस्वी यादव के साथ आकर मिल लें और फिर ये लोग सरकार बनाएं। लेकिन बात यह है, अब अगर आंकड़ों की तरफ अगर आप देखें तो 125 सीटें हैं NDA के पास और 122 सीटें चाहिए सरकार बनाने के लिए। अगर ये चार चार एम एल एस को लेकर यानी आठ सीटें लेकर इधर आ जाते हैं महागठबंधन की तरफ, तो इनके पास 110 प्लस 8 118 सीटें हो जाएंगी, फिर भी इनका पेच फंसेगा। वहीं दूसरी तरफ एक किंग मेकर के रूप में ओवैसी की पार्टी एमआईएम भी साबित हो सकती है। हालांकि ओवैसी ने अभी अपना कोई पत्ता नहीं खोला है और उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर ये कहा था कि जिस जब आंकड़े पूरी तरह से आ जाएंगे उसके बाद वो देखेंगे कि क्या होता है। तो ये पॉसिबिलिटीज़ हैं कि ओवैसी की पार्टी भी, हालांकि वो डायरेक्ट भारतीय जनता पार्टी की तरफ नहीं जा सकते, तो ये पॉसिबिलिटीज़ है कि वो भी महागठबंधन के साथ आएँ, क्योंकि उन्होंने भी अपनी जनता से वादा किया है, बहुत सारे वादे किए हैं काम करने के लिए और उन काम को पूरा करने के लिए उन्हें भी सरकार में बने रहना बहुत ही ज़रूरी है। एक और बड़ा पेच ये भी है कि नीतीश कुमार के साथ भी बहुत ही बड़ा विश्वासघात एक तरह से भारतीय जनता पार्टी ने किया है। भले ही साथ मिलकर लड़े हों, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के ही इशारे पर लोजपा यानी चिराग पासवान की पार्टी चुनाव मैदान में उतरी अकेले, और लोजपा सिर्फ इस मकसद से उतरी कि उन्हें नीतीश कुमार को हराना है। बार बार चिराग पासवान यही कहते हुए नजर आए थे कि उन्हें नीतीश कुमार यानी जितनी सीटों पर नीतीश कुमार की पार्टी जनता दल यूनाइटेड की के कैंडिडेट खड़े हुए थे, उतनी ही सीटों पर उन्होंने अपने प्रत्याशियों को खड़ा किया था ताकि वो किसी भी तरह से नीतीश कुमार को हराएं। ऐसे में नीतीश कुमार का भी मन खट्टा होगा। फिर भी ये मुश्किल है कि नीतीश कुमार NDA को तोड़कर तेजस्वी यादव के साथ आए, महागठबंधन के साथ आए, क्योंकि पिछली बार महागठबंधन की सरकार में साथ मिलकर उन्होंने सरकार बनाया था 2015 में, लेकिन उन्होंने सरकार तोड़कर भारतीय जनता पार्टी के साथ हाथ मिलाया था। तो कोई ना कोई ऐसा डर था जिसकी वजह से नीतीश कुमार भारतीय जनता पार्टी में गए थे। अब शायद उन्हें वही डर सता रहा हो और उस डर की वजह से वो डायरेक्ट यहाँ पर ना आए। लेकिन ये तय है कि जिस तरह से तेजस्वी यादव हो या कांग्रेस पार्टी ने जिस तरह से हैम को और वीआईपी पार्टी को न्योता दिया है, लालच दिया है, ऑफ़र दिया है, वो दोनों टूटकर इधर आ सकते हैं और फिर एमआईएम भी इधर आ सकती है। यानी कि पेच फंसा हुआ है और हो सकता है कि भारतीय हो सकता है कि महागठबंधन सरकार बना ले और हो सकता है कि तेजस्वी यादव मुख्यमंत्री बन जाएं। वैसे वीआईपी पार्टी हो या हैम पार्टी हो, ये इनके साथ आने की, महागठबंधन में आने की और भी वजह हैं, क्योंकि ये दो पार्टी भले ही NDA के साथ मिलकर चुनाव में लड़ी हो, लेकिन इनके ख्यालात, इनके विचार एक जैसे नहीं मेल खाते हैं। आपको बता दें कि आरक्षण के चलते मुकेश सहनी की पार्टी वीआईपी ने नरेंद्र मोदी का पुतला भी जलाया था। आपको बता दें कि जीतन राम मांझी ने भी कई बार तारीफ़ की है लालू प्रसाद यादव की। ऐसे में ये साफ साफ दिखाई पड़ता है कि हो सकता है कि ये दोनों पार्टियां और एमआईएम।
मिलकर महागठबंधन में जुड़ जाएं और महागठबंधन की सरकार हो जाए।
आपकी आवाज।